योगी राज में अंधेर गंगा बालू के अवैत खनन में जिले के अफसरों ने मामले को सीमा विवाद में उलजा कर जम कर खेल किया आज हमारे हाथ मामले में जाज करने वाली राजस्व टीम की रिपोर्ट लगी है जिसमें ये साबित हो रहा है कि खनन फत्यपुर की सीमा में अवैत तरीके से किया गया और फत्यपुर का प्रशासन मानो खनन माफियाओं को बचाने में लगा हुआ है अवैत खनन की जाच नायब तहसिलदार और छे लेक पालों की अगवाई वाली टीम ने की टीम ने अपनी रिपोर्ट में बकाइदा इस बात का जिक्र तक किया कि फत्यपुर के गुनीर गाउं में गंगा बालु का 11,500 घन मीटर जमीन पर अवैत तरीके से खनन किया गया है और हद तो तब हो गई जब फत्यपुर के अपसर अपनी टीम की जाच रिपोर्ट को ना मान कर खनन को वैद बताने लगे हैं प्रशासन की इस अंधेर गर्दी में जिले के डीम और कई अधिकारी शामिल है जो कैमरे के सामने इस मामले में कुछ भी बोलने को तयार नहीं है देखिये फत्यपुर से धीरेंद प्रताप सिंग की ये रिपोर्ट करीबों को बचाईए कुनीर के किसानों को बचाईए कुनीर को बचाईए खनन माफियां को दूर करें कुनीर को नया दीजिए कुनीर हल्का खोकर मला जाता है कोई सुल्माई नहीं होती है खनाना दिकारे मुर्दावाद थिखाईए कुनीर के किसानों को बचाईए जया जरांन इसानी वी टीज़ नजे रहा दोनाट शाटे का अधिया सोचीन जीजर में जीजरा हूलब है प्राइब करनी तो शाल में ठीज शाल भी कोचाहिए दूंगा है खोशित करने थूरी कठना ही होगी है तो अनुमत लेनी पड़ेगी अब रही बात ये है कि जब हम लगान भर रहे हैं और लगान में नहीं देते हैं तो गंगापूरुस में जा रही है जगा और जो होए उन्ना जिला में जो चली जाएगे तो बताओ नान नान बच्चा ने किसके मंजूरी करेंगे किस तरीके दिखाएंगे कैसे चलेंगे गाड़ी या कैसे चले जाएगे बताओ और गोली से मार देंगे इसी खंती में दाब देंगे तो आदमी डिरा डिरा भगता है परद्धन के लगे जाते हैं कि का भूखन मर जाएंगे तब यहोग चलो आज फटेपुर को तैयारी बनाओ फटेपुर में अप्लीकेशन लगाओ लड़े वाला कोई हमारे तिरी हार नहीं है गंगा तरे से बाही रही बारू खेत में परी है जंगल भी ठाड़ा है उराई मुझ खोद खोज के माटी सब जा रहा तो पाइसे जी यह जा रही है शेर उसमें कहा गिया है मानने तैसिलदार मौदे बिंदकी के शाइन होते हुए यादेश लिखा हुआ है मेरे पास मौद है उसमें है कि ये खनल अवैद हो रही है ये आराजी गुनीर ग्राम सभा की है जन्पत फटेपुर की है उन मौदे को करना चाहिए कुछ करते नहीं मौदे गुप्त बहुस्था करते रात में ठालते हैं खनल पार्टी को और बैठाल करके क्या तैकर लेते हैं हमें कोई डिसीजन देते नहीं रात में फिर हम लोगों जानकारी मिली तमाम जो है चारो तरफ दौड़ बाद हुई है वहां करी 5-7 लोग तो बिलकुल जो है जिनकी जला ही दी गई है और लपेट में तो आ रहे हैं नुपसान कितने रुपए का हुआ लगभग बाभु जी ये चार महीने से प्रक्रिया चलती है लोग पचासो हजार रुपया ले करके कर्ज का जो है ब्याज का लगाते हैं व है माद है सुनते ने तैसलदार माद है रिपोर्ड में लिए टाहल रहा हूं एक नहीं 16 है झौए तारीक कोई स्ट्व मिंकी त्यों माध्यम आट चलता पूरत ही आप एस्धी दरने न्हाट हो किमात है क्ली आपद्धंवी हमारी जमीन हमरे जहां खनन हो रहा हुआ पारे अंदर पड़ी उसके आगे हमारी जमीन करिभास तर्जरीव आगे पहार रही है क्या प्रसाशन के आ प्रसाशन सहाब गुष ले करके उसको बता कि हमारे गुलीर की जमीन है क्या तैसील प्रसासन एस्टीम भू माफिया के हाथ हो विका है कौन ने दिखा रहे हैं कि हमने और एस्टीम जाव में संवी दूरुप से जाच किया वहां पर वहां कोडिनेट लिये वहां को वह कोडिनेटर उन्नाव की सीमा बता रहा है पुरा चेतर उन्नाव में है वो गूगल सरवे हुआ इक तरह से लेकिन जो आपके भूबिलेक बता सेटलाइट रेटिंग देखा रहा है सेटलाइट रेटिंग में पूरी तरह वह उन्नाव चेतर का और उसकी सीमा लगभव महां से 2981 मीटर गूमनिर जो चेतर पड़ता है